सेब पर ड्यूटी कम करने से किसानों को नुकसान। कांग्रेस कांग्रेस ने केंद्र सरकार की आयात नीति की तीखी आलोचना की है। केंद्र सरकार ने हाल ही में अमेरिका के सेबों पर आयात शुल्क 70 फीसदी से घटाकर 15 फीसदी कर दिया है। पार्टी की नेता प्रियंका गांधी हिमाचल के दौरे पर हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने अमेरिकी सेबों पर आयात शुल्क घटाकर किसानों के लिए मुश्किलें। कांग्रेस ने कहा कि पीएम मोदी विरोधाभासों से भरे हैं। उसने याद दिलाया कि गुजरात के सीएम के तौर पर उन्होंने दावा किया था कि अगर उनकी सरकार आती है तो वह अमेरिकी सेबों पर 100 फीसदी आयात शुल्क कर देंगे, मगर अमेरिकी राष्ट्रपति आए तो पीएम मोदी ने उन्हें ये तोहफा देकर भेजा। पार्टी की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने तंज कसते हुए कहा कि एक तरफ पीएम मोदी वोकल फॉर लोकल की बात करते हैं तो दूसरी तरफ वह लोकल को मारने का काम कर रहे हैं। श्रीनेत ने कहा कि हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक आपदा से जूझ रहा है, राज्य को करोड़ों का नुकसान हुआ है, उनकी खड़ी फसल बर्बाद हो गई है। पीएम मोदी ने अमेरिका को ये सौगात देकर किसानों की कमर तोड़ दी है। कांग्रेस ने आयात शुल्क घटाने का विरोध किया और इस फैसले को तत्काल प्रभाव से वापस लेने की मांग की। उनका कहना था कि इस फैसले से हिमाचल प्रदेश और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के किसानों पर जबरदस्त मार पड़ेगी, क्योंकि दोनों राज्यों की इकोनॉमी में सेबों के बागान का खासा योगदान है। कांग्रेस ने आरोप हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को लोगों से मिली कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी, घरेलू उत्पादकों पर असर नहीं। सरकार पीटीआई, नई दिल्ली। सरकार ने मंगलवार को कहा कि अमेरिकी सेब, अखरोट और बादाम के आयात पर अतिरिक्त जवाबी शुल्क हटाने से घरेलू उत्पादकों पर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। वाणिज्य विभाग में अतिरिक्त सचिव पीयूष कुमार ने कहा कि अमेरिकी सेब और अखरोट पर 50 प्रतिशत और 100 प्रतिशत का सबसे तरजीही देश एमएफएन का शुल्क लागू रहेगा, क्योंकि केवल 20 प्रतिशत अतिरिक्त शुल्क हटाया गया है। उन्होंने कहा कि सेब, अखरोट और बादाम पर एमएफएन शुल्क में कोई कटौती नहीं की गई है, जो अब भी अमेरिकी मूल के उत्पादों सहित सभी आयातित उत्पादों पर लागू है। लगाया कि पहले मोदी सरकार ने अखरोट और बादाम पर इंपोर्ट ड्यूटी घटाई, जबकि ये दोनों चीजें जम्मू कश्मीर में पैदा होती हैं। कांग्रेस का कहना था कि आखिर पीएम अपने देश के किसानों से किस चीज़ का बदला ले रहे हैं।